Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को अंतःस्रावी थाइमस ग्रंथि और इससे स्रावित होने वाले हार्मोन्स के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। थाइमस ग्रंथि ट्रकिया के इधर उधर हृदय के ठीक आगे स्थित होती है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये है फेफड़े और ये है हृदय, और हृदय के आगे ये जो संरचनाएं आप देख रहे हैं ये है थाइमस ग्रंथि। यह चपटी और गुलाबी रंग की ग्रंथि होती है। यह दो पिंडों की बनी होती है और इन पिंडों में अंदर की ओर कई सारे और छोटे-छोटे से पिंड होते हैं। मनुष्य में यौवना अवस्था के बाद थाइमस ग्रंथि धीरे-धीरे छोटी होकर तंतु सदृश डोरी के रूप में रह जाती है। कभी-कभी पूर्णतया लुप्त भी हो जाती है। मतलब मनुष्य के यौवनावस्था के बाद जब मनुष्य जवान हो जाता है उसके बाद यह ग्रंथि छोटी होना शुरू हो जाती है और धीरे-धीरे छोटी होती हुई धागे की जैसी बचती है या धागे जैसी संरचना में बसती है या तंतुनुमा बसती है और कभी-कभी तो पूरी खत्म ही हो जाती है। चलिए इस ग्रंथि से स्रावित हार्मोन्स के नाम बता देते हैं। तो थाइमस ग्रंथि से स्रावित प्रमुख हार्मोन है थाइमोसिन, यानी थाइमोसिन प्रमुख हार्मोन है। इसके अलावा टी एच एफ, टी एफ और थाइमोपोइटिन नामक पदार्थों का स्रावण भी थाइमस ग्रंथि करती है। टी एच एफ का पूरा नाम थाइमिक ह्यूमोरल फैक्टर और टी एफ का पूरा नाम थाइमिक फैक्टर होता है। थाइमोसिन हार्मोन शिशु के शरीर में प्रविष्ट जीवाणुओं को नष्ट कर देता है अथवा थाइमोसिन हार्मोन शिशु के शरीर में जाने वाले बैक्टीरिया को खत्म करता है। तो ये जितने हार्मोन्स हैं, मतलब थाइमोसिन, टी एच एफ और टी एफ, ये टी लिम्फोसाइट्स के प्रतिरोध भवन तथा इन्हें भिन्न भिन्न प्रकार के जीवाणुओं और इन जीवाणुओं द्वारा मुक्त प्रतिजन पदार्थों को नष्ट करने की प्रेरणा देते हैं। इसकी अधिकता से जीव की उपापचय क्रियाओं में बाधाएं उत्पन्न हो जाती हैं, कभी-कभी मृत्यु भी हो सकती है। यानी इसकी अधिकता से जीव की उपापचय की क्रियाओं में बाधा उत्पन्न होती है और कभी-कभी मृत्यु भी हो सकती है। थाइमोसिन हार्मोन शरीर के प्रतिरक्षण में मदद करता है, यानी इम्यूनिटी इंक्रीज करता है और साथ ही लिम्फोसाइट्स को जीवाणु या उनके एंटीजन को नष्ट करने के लिए प्रेरित भी करता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो यह नवजात शिशुओं में प्रतिरक्षी तंत्र या Immune system की तरह से कार्य करता है। शिशु में थाइमस के अंदर टी लिम्फोसाइट्स कोशिकाएं बनती हैं जो लिम्फ गांठों, प्लीहा और पेयर के पैचेज में पहुंचती हैं। मतलब जन्म के बाद थाइमस में लिम्फोसाइट कोशिकाएं बनकर प्लीहा, पेयर के पैचेज, लसिका गांठों में जाने लगती हैं। तो थाइमस ग्रंथि के कार्यों से स्पष्ट है कि मनुष्य के शरीर में इस ग्रंथि का उपयोग मुख्यतः जीवन के प्रथम चरण में होता है। इसलिए यह ग्रंथि दो वर्ष के शिशु में अन्य अंगों के अनुपात में काफ़ी बड़ी होती है। फिर यह शरीर की वृद्धि के साथ साथ माप में बढ़कर यौवनारंभ के समय तक और बड़ी हो जाती है। इसके बाद यह छोटी होती जाती है और अधिकांश भाग में वसीय ऊतक बन जाता है। वृद्धा अवस्था तक यह बहुत छोटी हो जाती है। इस प्रक्रिया की व्याख्या आयुकरण के प्रतिरक्षा मत में की गई है या एजिंग के इम्यूनिटी थ्योरी में बताई गई।